Welcome back to our channel student. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलिए बस स्वस्थ रहें, मस्त रहें और मेरा वीडियो बस देखते रहें और अपना नॉलेज बढ़ाते रहें। बस वीडियो देखते हैं तो वीडियो देखने से पहले थोड़ा सा अंगूठा को तकलीफ़ दें और तकलीफ़ देते हुए बस वीडियो को थोड़ा सा लाइक कर दें और अगर अब तक घंटी नहीं बजाएं तो सब्सक्राइब करें और घंटी भी बजा दें। चलिए तो आज हम लोग करेंगे class 9th का वही model paper का set 3। Set 1 2 already बन चुका है, तो आप मेरे प्लेलिस्ट पे जा कर के चेक कर लेंगे, वहाँ आपको सारा सब्जेक्ट का मिल जाएगा। तो आज हम लोग सेट 3 करते हैं। चलिए क्वेश्चन देखिए कैसा कैसा है। क्वेश्चन फर्स्ट जो है बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है कि एक वाट के बीच को, एक वाट को परिभाषित करें और हॉर्स पावर और वाट के बीच का संबंध भी बताएं। तो देखिए जब एक सेकेंड के एक जूल का कार्य किया जाता है तो उसे एक वाट शक्ति कहते हैं। और संबंध क्या दिखा सकते हैं तो वन एच पी यानी one horse power equal to seven hundred forty six watt होता है। सेकंड क्वेश्चन देख लीजिए, ध्वनि तरंग को यांत्रिक तरंग क्यों कहते हैं? तो ध्वनि तरंग होता है कैसे जाता है, ऐसे ऐसे जाता है, उसे यांत्रिक तरंग क्यों कहते हैं? तो ध्वनि तरंग को यांत्रिक तरंग इसलिए कहते हैं क्योंकि ध्वनि एक ऊर्जा है जो स्वयं उत्पन्न नहीं हो सकती है, है ना, इसमें एनर्जी लगता है। इसे उत्पन्न करने के लिए किसी न किसी प्रकार की यांत्रिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जैसे हम लोग ताली बजाते हैं तो उससे ध्वनि निकलता है, वही एक ध्वनि तरंग निकलता है, तो वही ध्वनि जो है एक यांत्रिक तरंग भी इसको कहा जाता है, चाहे हथौड़े से हम लोग घंटी बजाएँ तो ठीक है। उसके बाद एस एट का मोलर द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। एस एट, एस फोर यहाँ पे क्या होगा आप लोग मुझे कमेंट करेंगे एस से क्या होता है बाकी, ठीक है। एस एट चलिए देख लेते हैं। तो देखिए एट का एट लिख दिए, एस का जो परमाणु संख्या है वो 32 होता है। जब ये दोनों को गुना कर दिए तो 256 ग्राम आपका निकल गया। और फिर फोर नंबर क्वेश्चन देखिए, 1 यूनिट हाइड्रोजन तथा 1 ग्राम हाइड्रोजन में परमाणुओं की संख्या कितनी होगी? तो देखिए वही आपका six point zero two two into ten to the power twenty three जो अवोगाद्रो की संख्या है। देखिए फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है कि सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तथा संयोजी, संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या बताना है। तो देखिए सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है, 11 होता है, ठीक है। तो सो-, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा, 2 8 और एक, एक हो जाएगा। मतलब पढ़े होंगे के एल एम, 3 कक्ष होता है, के में हो जाएगा 2, एल में हो जाएगा 8 और एम में हो जाएगा 1, है ना। तो ये देखिए एक इलेक्ट्रॉन का ये क्या करता है, त्याग करता है, इसीलिए हम लोग सोडियम प्लस लिखते हैं। तो इसका संयोजी इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, 8। तो ये आखिरी जो कक्षा है उसमें कितना बच रहा है, 8 बच रहा है, तो इसका 8 हो जाएगा, ठीक है। ये यहाँ पे आपका परमाणु संख्या 11 है, इसको नोट कर लेंगे। और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 2 8 1 है, इसको भी नोट कर लेंगे, थोड़ा सा छूट गया था। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है 6 नंबर, मलेरिया नामक बीमारी किस मच्छर के काटने से होती है? तो मलेरिया किससे होता है, तो मादा इन्फ्लुएंजा मच्छर के काटने से होता है। उसके बाद दो अ-, असंक्रामक रोग का नाम बताना है। तो देखिए दो मधुमेह, घेंघा और हृदय रोग, तीनों में से आप दो कोई भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर आ जाइए 8 में, सेक्शन बी है। क्वेश्चन नंबर 8 क्या दिया हुआ है कि एक लैंप 10 सेकेंड में आपका एक हज़ार जूल विद्युत ऊर्जा की खपत करता है, तो इसकी शक्ति क्या है? शक्ति बताना है आप लोगों को। शक्ति कैसे निकालेंगे? तो देखिए जो जो चीज़ दिया हुआ है पहले वो देख लेते हैं हम लोग। तो टाइम जो दिया हुआ है कितना है, वो दस सेकेंड है और एक हज़ार जूल जो है वो विद्युत ऊर्जा का खपत कर रहा है। तो पावर क्या होता है? Power equal to W by T होता है, ठीक है। डब्ल्यू है आपका कितना, एक हज़ार, भागा करेंगे दस से तो कितना आ जाएगा, सौ आ जाएगा, ठीक है। तो सौ वॉट आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए नाइन नंबर क्वेश्चन, तरंग अनुदैर्ध्य को परिभाषित कीजिए, इसे कैसे निरूपित किया जा सकता है तथा इसका एसआई मात्रक लिखिए। तो देखिए दो क्रमागत संपीड़नों या विरलनों के बीच की दूरी को तरंग अनुदैर्ध्य कहते हैं। इसे लेमडा से सूचित करते हैं। लेमडा ध्यान दीजिएगा ऐसे करके आपका रहता है, है ना, थोड़ा सा ऐसे करके हो जाएगा, थोड़ा ऐसे करके, तो लेमडा से सूचित किए करते हैं या किया जाता है और इसका एसआई मात्रक मीटर होता है। उसके बाद दस नंबर क्वेश्चन देखिए, आठ ग्राम ऑक्सीजन में अणुओं की संख्या ज्ञात करना है। तो देखिए कैसे अणुओं की संख्या ज्ञात करते हैं, तो देखिए आठ ग्राम है तो पहले ऑक्सीजन यानी ओ टू, ओ टू का मोलर द्रव्यमान कितना हो जाएगा, तो दो गुना सोलह, बत्तीस ग्राम हो जाएगा। सोलह क्या परमाणु संख्या है और दो है तो सोलह दो बत्तीस गुना कर दिए। अब देखिए अणुओं की संख्या ज्ञात करने का ये फॉर्मूला याद रखिएगा, दिया गया द्रव्यमान को भागा कर देते हैं मोलर द्रव्यमान से और गुना कर देंगे अवोगाद्रो की संख्या से। तो देखिए दिया गया द्रव्यमान आठ है और मोलर द्रव्यमान बत्तीस है, गुना कर देंगे अवोगाद्रो की संख्या six point two two into ten to the power twenty three. जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपका आ जाएगा ये finally one point five zero five into ten to the power twenty three, ठीक है। इसको इसको डिवाइड करने पर ये आपका आएगा। चलिए अब उसके बाद इलेवन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि द्रव्यमान ज्ञात करना है किसका, पाँच मोल नाइट्रोजन परमाणु का, ठीक है। तो चलिए पाँच मोल नाइट्रोजन परमाणु का द्रव्यमान देखिए कैसे ज्ञात करेंगे। तो देखिए मोल संख्या बराबर होता है दिया गया द्रव्यमान बटा मोलर द्रव्यमान, पता है अमोल संख्या हम लोग जानते हैं पाँच है, तो पाँच लिख दिए और ये जो है दिया गया द्रव्यमान एम नहीं जानते हैं, मोलर द्रव्यमान चौदह है, ठीक है, तो चौदह लिख दिए। तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, चौदह गुने पाँच सत्तर ग्राम, सत्तर ग्राम इसका आपका द्रव्यमान निकल जाएगा। अब उसके बाद इसी में बी नंबर में दिया गया था कि three point zero one one into ten to the power twenty three nitrogen परमाणुओं को क्या कर, नाइट्रोजन परमाणु है इसका क्या मास यानी कि द्रव्यमान ज्ञात करना था, मतलब द्रव्यमान ज्ञात करना है। अभी हम बार बार इसको था में पहुंचा दे रहे हैं, तो चलिए याद ज्ञात कर लेते हैं कैसे करेंगे। तो बस वही है, कणों की जो संख्या है वो आपकी three point zero one one into ten to power twenty three है। फॉर्मूला तो आप जान रहे हैं, द्रव्यमान बटा मोलर द्रव्यमान गुने अवगाद्रों की संख्या, तो बराबर मेरा ये आ चुका है, तो इसीलिए इसको हम मेंशन कर दिए, ठीक है, वैल्यू पुट कर दिए। अब जब सॉल्व कीजिएगा तो देखिए, सॉल्व जब करेंगे तो ये क्या होगा, ये जो है इसके साथ मल्टी, इसके साथ नहीं होगा, ये जो है इसके साथ इक्वल टू के बगल में आएगा तो इसके साथ मल्टीप्लाई होगा और ये नीचे जा कर के डिवाइड होगा। जब आप भागा कीजिएगा तो देखिए ये कट जाएगा, पहले तो ये ten to the power twenty three, ten to the power twenty three ये कट गया और दो बार में, एक बार में ये और दो बार में ये कट जाएगा। Three point zero one one को टेबल दो बार पढ़िए तो six point zero two two आ जाएगा। दो बार में ये कट गया तो दो एकम दो, दो सते चौदह, तो सात जो है इसका द्रव्यमान सात ग्राम आ जाएगा। अब क्वेश्चन ट्वेल्व देख लीजिए। किसी तत्व के परमाणु में ग्यारह प्रो, प्रोटॉन तथा बारह न्यूट्रॉन हैं, उस परमाणु का परमाणु संख्या, द्रव्यमान संख्या और संयोजकता, ये तीनों चीज़ ज्ञात करना है। ठीक है, तो देख लीजिए प्रोटॉन न्यूट्रॉन जो दिया हुआ है उसको लिख लेते हैं। तो परमाणु संख्या बराबर क्या होता है, तो प्रोटॉनों की संख्या, तो प्रोटॉन की संख्या कितना है ग्यारह, तो एक बन गया हम लोगों का। दूसरा द्रव्यमान संख्या निकालना है, तो द्रव्यमान संख्या क्या होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। ठीक है, तो ग्यारह और बारह दोनों को जोड़ दिए तो तेईस आ गया, तो दूसरा निकल गया। और तीसरा बोला इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने के लिए, तो जब ग्यारह इसका दिया हुआ है तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वही two plus eight plus one. अब आप लोगों को कमेंट करना है कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकला two plus eight plus one, I mean sorry eight plus में नहीं, two comma eight comma one जो निकला, ये कौन सा, कौन सा ये मतलब किसका परमाणु संख्या है, ये आप लोग को कमेंट करना है। थर्टी नंबर क्वेश्चन आ जाइए, ओजोन परत क्या है और इस परत में छेद होने के क्या-क्या कारण हैं। तो देखिए ओजोन परत क्या है, एक ऐसा परत है जो सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है। इस परत में छिद्र होने के पीछे कुछ हानिकारक गैस है, जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसको आप चाहे तो शॉर्ट में सी एफ सी भी लिख सकते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सी ओ, और फिर कैल्स ये सी एल सी मतलब सी सी एल फोर आपका हो जाएगा। ये सब हानिकारक गैस के कारण ओजोन परत में छेद हो रहा है। उसके बाद है क्वेश्चन कि अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यक स्थितियां बताइए। तो अच्छे स्वास्थ्य की क्या-क्या आवश्यक स्थितियां हैं, तो पहला तो वो रोगमुक्त होना चाहिए, है ना, वो रोगमुक्त हो, हर प्रकार से चिंता से मुक्त हो और सामाजिक तथा मानसिक परेशानी से भी मुक्त हो। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फिफ्टीन में। फिफ्टीन में दिया हुआ है, जब किसी वस्तु पर लगने वाला बल उसके विस्थापन की दिशा में हो तो किए गए कार्य का व्यंजक लिखिए। तो देखिए कार्य का व्यंजक क्या हो जाएगा, कार्य बराबर बल गुने विस्थापन होता है। ठीक है, कार्य बराबर बल गुने विस्थापन यानी W equal to F into S, यही आपको व्यंजक लिखना है। देखिए इसी में बी नंबर आपका क्वेश्चन है कि 1500 किलोग्राम द्रव्यमान की कार कार 30 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से चल रही है। ठीक है, थोड़ा सा क्वेश्चन नीचे पहुंच गया है। तो वेग को 60 किलोमीटर प्रति घंटा तक बढ़ाने की बढ़ाने पर किया गया कार्य ज्ञात करें। ठीक है, 30 किलोमीटर प्रति घंटा का रफ्तार से एक 1500 किलोग्राम का गाड़ी बढ़ रहा है और फिर उसको पंद्रह मतलब 30 किलोमीटर से 60 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया जाता है, तो फिर कितना जो कार्य किया गया वो बताना है। तो चलिए इसको सॉल्व हम लोग करेंगे इस तरह से। पहले कार का जो द्रव्यमान है वो कितना 1500 किलोग्राम है और कार का प्रारंभिक वेग कितना है 30 किलोमीटर प्रति घंटा। तो किलोमीटर पर आवर को चेंज करेंगे मीटर प्रति सेकंड में, तो देखिए ये आपको पता ही है 1000 हो जाएगा एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर और सेकंड जो है घंटा को सेकंड में बदलना है तो साठ गुना साठ कर दिए, तो बदलिएगा तो आपका आ जाएगा पच्चीस बटे तीन, है ना, पच्चीस बटे तीन मीटर पर सेकेंड। उसके बाद उसी तरह से इसको भी चेंज कर लेना है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा है तो बस उसी तरह से आप लिखिएगा साठ गुना एक हज़ार बटा साठ गुना साठ, है ना। अब आप इसको हल कीजिएगा तो देखिए ये भी आपका आ जाएगा, देखिए पचास हो गया और नीचे तीन हो, तीन हो गया, तो पचास बटा तीन मीटर पर सेकेंड मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। अब है जो कि देखते हैं तो कार का जो प्रारंभिक गति जो था, गतिज ऊर्जा जो था वो देखना है। तो गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, one by two M U square, ठीक है, एम वी स्क्वायर होता है। तो अभी प्रारंभिक है तो यू से कर रहे हैं, तो देखिए वन बाई टू, तो वन बाई टू इंटू पंद्रह सौ किलोग्राम वजन है और two by three, two by three V U का स्क्वायर है, तो दो बार लिखेंगे, sorry two twenty five by three into twenty five by three, ये दो बार लिखेंगे, है ना। इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो आपका आ जाएगा पंद्रह मतलब एक लाख छप्पन हज़ार दो सौ पचास बटा तीन जे यानी जूल, ठीक है। उसी प्रकार से अंतिम ऊर्जा भी निकालना है तो आपका सेम हो जाएगा एक बटा दो गुना पंद्रह सौ के जी गुना पचास बटा तीन गुना पचास बटा तीन, ठीक है। तो आ जाएगा छः लाख पच्चीस, छः लाख पच्चीस हज़ार बटा तीन जूल। उसके बाद क्या करना है, दोनों को घटाना है। तो जब आप इसको घटाइएगा, मतलब हाँ दोनों को घटाइएगा, इससे इस छः लाख से इसको आप जब घटाइएगा तो आपका आ जाएगा एक लाख छप्पन हज़ार दो सौ पचास जूल, है ना, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। सिक्सटीन नंबर है अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ तथा अनुदैर्ध्य तरंग में तीन अंतर लिखिए। तो देखिए सबसे पहले आप चाहे तो दो तरीका है, अनुप्रस्थ इधर लिख दे, अनुदैर्ध्य इधर लिख दे, बीच में लाइन खींच करके भी कर सकते हैं, और नहीं फिर वैसा अगर नहीं तो ऐसे भी लिख सकते हैं कि पहले अनुप्रस्थ तरंग के बारे में बता दिए और फिर अनुदैर्ध्य तरंग के बारे में बता दिए। आप चाहे तो लाइन खींच के लिखिएगा तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। मेरे पास स्पेस की दिक्कत के कारण से मैंने ऐसे किया ताकि आप लोग आसानी से समझ सके। तो पहले अनुप्रस्थ तरंग के बारे में लिख देते हैं। तो पहला अनुप्रस्थ तरंग के में माध्यमों के कण तरंग के संचरण की दिशा के लंबवत कंपन करते हैं। कैसे कंपन करते हैं? तो लंबवत कंपन करते हैं, है ना। उसके बाद अनुप्रस्थ तरंग ठोसों तथा द्रवों की ऊपरी सतह में उत्पन्न होते हैं। ठोस हो चाहे द्रव हो उसके ऊपरी सतह में उत्पन्न होते हैं। और अनुदैर्ध्य तरंग, ये मेरा ज़्यादा ही कुछ वेव बन गया, इतना नहीं रहता है ना, ऐसे करके रहता है अनुप्रस्थ तरंग। और अनुप्रस्थ तरंग श्रृंगों एवं गर्तों के रूप में संचरित होते हैं। ये लिखने के बाद आप अनुदैर्ध्य तरंग के बारे में लिख सकते हैं कि अनुदैर्ध्य तरंगों में माध्यमों के कण तरंग के संचरण की दिशा में कंपन करते हैं और अनुदैर्ध्य तरंग जो है ठोस, द्रव और गैस तीनों माध्यम में संचरित होते हैं। उसके बाद आप इसमें लिख दीजिए एक पॉइंट और कि अनुदैर्ध्य तरंग संपीड़न एवं विरलन के रूप में संचरित होते हैं। ठीक है, ये तीन पॉइंट लिख करके आप दोनों में अंतर कर सकते हैं। उसके बाद देखिए इसी में जो है एक और क्वेश्चन करके दे दिया गया है कि निम्न में से संबंधित आवृत्ति का परास क्या है। देखिए पहला अवश्रव्य ध्वनि का और पराध्वनि का परास बताना है। तो अवश्रव्य ध्वनि का टू हर्ट्ज जो है जो कि इससे कम ये होता है और मतलब परास होता है, और पराध्वनि का कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ज़्यादा का होता है। अब क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, रदरफोर्ड का परमाणु का नाभिक मॉडल क्या था? तो रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल बताना है। तो देखिए पहला है कि परमाणु का केंद्र धनावेशित होता है होता है जिसे नाभिक कहा जाता है। मैं इनके अनुसार क्या था, परमाणु का जो केंद्र होता है पी प्लस एन, ये धनावेशित होता है और इन्हें नाभिक, इसे नाभिक कहा जाता है। एक परमाणु का लगभग संपूर्ण द्रव्यमान नाभिक में होता है, तो द्रव्यमान जो होता है किसी परमाणु का नाभिक में ही होता है। उसके बाद इलेक्ट्रॉन जो है नाभिक के चारों ओर वर्तुलाकार मार्ग में चक्कर लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन जो है इस तरह से नाभिक के चारों ओर वर्तुलाकार, दैट मीन्स गोल गोल चक्कर लगाते हैं। उसके बाद नाभिक का आकार परमाणु के आकार की तुलना में काफ़ी कम होता है, ठीक है। परमाणु का मतलब नाभिक का आकार जो है छोटा होता है। उसके बाद आ जाइए, ये तो था रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल का नाभिक मॉडल दिए हो गया। अब बी क्वेश्चन पूछ दिया गया है कि रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में क्या कमियां थी, नील्स बोर उन कमियों को दूर करने के लिए परमाणु का क्या नया मॉडल बताया, ठीक है। तो अब रदरफोर्ड का देखिए क्या क्या कमी था। तो रदरफोर्ड के बारे में ये है कि रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन्स जो है परमाणु के नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, जैसे ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है, परंतु इलेक्ट्रॉन वित्तीय कक्ष में घूमते हुए अस्थायी नहीं बने रहेंगे क्योंकि परिक्रमा के दौरान विकिरण के रूप में ऊर्जा मुक्त करेंगे। वे नाभिक की खींचे चले जाएंगे और नाभिक से टकराएंगे। ऐसी स्थिति में परमाणु अत्यधिक अस्थिर हो जाएगा और नष्ट हो जाएगा, जबकि ऐसी बात नहीं है। तो फिर नील्स बोर है जो कि इसके बारे में कहते हैं, नील्स बोर एक परमाणु मॉडल देते हैं। उनके अनुसार दो पॉइंट था। पहला पॉइंट क्या था कि इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन केवल कुछ निश्चित कक्षाओं में ही चक्कर लगा सकते हैं और ज-, और उसके बाद जब इलेक्ट्रॉन किसी निश्चित कक्षा में चक्कर लगाते हैं तो उनकी ऊर्जा का विकिरण नहीं होता है, ठीक है। अगर वो कोई निश्चित कक्षा के अंदर घूमेगा तो उसका इलेक्ट्रॉन का जो ऊर्जा है वो ख़त्म नहीं होगा, इसी के अंदर ही रहेगा। उसके बाद 18 नंबर क्वेश्चन देखिए, संक्रामक रोग के फैलने से रोकने के लिए विद्यालय में कौन-कौन सी सावधानियां आवश्यक है। तो देखिए क्या-क्या सावधानियां हो सकता है। तो पहले तो खांसते और छींकते समय रुमाल का उपयोग करें, विद्यालय परिसर को स्वच्छ, स्वच्छ रखें, स्वच्छ पानी का जल उपलब्ध कराकर, मतलब स्वच्छ पानी पिएं और स्वच्छ पानी का जल ही उपलब्ध कराया जाए सारे स्टूडेंट के लिए। फिर वैक्सीन या टीका लगाकर और टॉयलेट को साफ़ सुथरा रखकर, इस तरह से संक्रामक रोग से बचा जा सकता है विद्यालय में। अब उसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, नाइट्रोजन चक्र का आरेख चित्र बनाते हुए व्याख्या करना है।
तो देखिए सबसे पहले व्याख्या कर लेते हैं। तो देखिए आप लोगों को पता होगा कि वायुमंडल में सबसे ज़्यादा कौन सा गैस है, तो नाइट्रोजन गैस है। कितना? 78% है। तो वायुमंडल में है तो नाइट्रोजन का मुख्य स्रोत है जो कि वायुमंडल ही है। लेकिन जीव वायुमंडल की इस नाइट्रोजन को सीधा ग्रहण करने में असमर्थ होती है, यानी कोई भी जीव डायरेक्ट नाइट्रोजन वायुमंडल से नहीं ले पाता है। केवल कुछ जीवाणु जल व भूमि रहने जल व भूमि में रहने वाले नीले हरे शैवाल तथा नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीव ही नाइट्रोजन का सीधा उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, पौधे नाइट्रेट आयन एन ओ थ्री को एमिनो समूह में बदल देते हैं, जिसे पौधे जमीन से ग्रहण करते हैं। फिर पौधों से नाइट्रोजन शाकाहारी प्राणियों और उसमें मांसाहारी प्राणियों के शरीर में पहुंचते हैं। फिर जल एवं भूमि में उपस्थित नाइट्रेट भी नाइट्रोजन के मुख्य स्रोत हैं। पौधे नाइट्रेट का अवशोषण करके उन्हें अमीनो अम्ल तथा प्रोटीन्स में बदल देते हैं, जिन्हें प्राणी ग्रहण करते हैं। और मृत पेड़ पौधे व जंतुओं के शरीर में स्थित नाइट्रोजन कार्बनिक पदार्थ तथा अच्छा कार्बनिक पदार्थ उत्पन्न पदार्थ पर जीवाणुओं क्रिया करके उन्हें पुनः नाइट्रेट में बदल देते हैं, जिन्हें पौधे पुनः क्या करेंगे, पौधे पुनः ग्रहण करेंगे। ठीक है, पुनः ग्रहण करते हैं और यह चक्र पुनः चलता रहता है। ठीक है, इस तरह से नाइट्रोजन का चक्र चलता है। और ये नाइट्रोजन का देख लीजिए चक्र, देखिए यहाँ वायुमंडल से नाइट्रोजन, नाइट्रोजन स्थिरीकरण होता है, फिर ये हरे पौधे के जीव द्रव्य से, फिर उसके बाद जीव जंतु अमीनीकरण, ये पूरा मतलब एक प्रोसेस है। आप लोग आप इसका चाहें इसको कॉपी में पॉज कर लीजिए वीडियो को और कॉपी में बना लीजिए, ठीक रहेगा। नाइट्रोजन चक्र, एक शायद कार्बन चक्र भी होगा आप लोगों का, कार्बन चक्र को भी देख लीजिएगा, क्योंकि अभी तक सेट वन टू थ्री में कार्बन चक्र अभी किसी में नहीं देखे हैं, तो हो सकता है कार्बन चक्र भी आ सकता है, तो आप उस पर एक बार ज़रूर नज़र डाल लीजिएगा। तो चलिए आपका आज सेट थ्री जो है साइंस का भी कंप्लीट हो गया। तो बस वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को अपने फ्रेंड लोगों के पास शेयर ज़रूर करें, और साथ ही अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।